जय हिंद साथियों, आज फिर से हम लोग चर्चा करेंगे कि बिहार D.e.l.ed का जो 2nd merit list है वो आ चुका है और private colleges जो है मनमानी क्यों कर रहा है। तो आइए हम लोग जानते हैं कि private colleges इतना मनमानी क्यों कर रहा है। सरकार की तरफ से जो private colleges का जो फ़ी है वो एक लाख बीस हज़ार है, लेकिन private colleges जो है ना तो slaidup का option दे रहा है ना तो फ़ी कम कर रहा है। तो private colleges में जैसे ही हम लोग जाते हैं तो private colleges का जो फ़ी है वो है कितना, एक लाख बीस हज़ार। तो एक लाख बीस हज़ार है, तो एक लाख बीस हज़ार में private colleges क्या करता है कि एडमिशन के वक्त जब हम लोग एडमिशन लेते हैं, जब एडमिशन लेते हैं तो उस समय कितना लेता है, पचहत्तर हज़ार रुपया जो है हम लोग से एडमिशन का चार्ज लेता है। तो अब सोचिए कि फर्स्ट ईयर एडमिशन का जो चार्ज है वो पचहत्तर हज़ार जब private colleges ले रही है तो फिर जो है सेकेंड ईयर में जब हम लोग जाएंगे तो उसमें फिर पचहत्तर हज़ार लेगी। तो कुल मिला के हम लोगों को कितना रुपया लग जाता है बिहार से D.el.ed करने में, लगभग जो है डेढ़ लाख रुपया से प्लस, डेढ़ लाख रुपया से प्लस जो है हम लोग को खर्च पड़ रही है। तो इस कंडीशन में क्या करें, तो आइए देखते हैं कि बिहार D.el.ed college का जो फ़ी है इतना ज़्यादा क्यों ले रही है। फीस एक लाख बीस हज़ार, गरीब स्टूडेंट क्या करे, कैसे अपना जो है स्टूडेंट जो है एडमिशन कराएं। क्या अदर स्टेट ठीक रहेगा, यूपी एमपी हरियाणा। तो क्या यूपी से या एमपी से या हरियाणा से एडमिशन अच्छा रहेगा, ठीक रहेगा। तो यहाँ देखिए यूपी D.el.ed जो 2nd merit list है वो है चार दस दो हज़ार चौबीस से छः दस दो हज़ार चौबीस तक इसका रहेगा। लेकिन इसका जो फ़ी है, यूपी कॉलेज का जो फ़ी है, तो इसका जो फ़ी है लगभग साठ से सत्तर हज़ार फ़ी है टोटल फ़ी इसका, चाहे private colleges हो, private colleges का ही हम बात कर रहे हैं, कितना है साठ से सत्तर हज़ार फ़ी। तो इसमें एडमिशन के वक्त जो है हम लोगों से कितना ले लेगी, लगभग पच्चीस से तीस हज़ार रुपया तक जो है, पच्चीस से तीस हज़ार रुपया तक जो है ले लेगी एडमिशन के वक्त। तो यहाँ समझिए, तो क्या हमको अदर स्टूडेंट से, उम, क्या बहुत ऐसे स्टूडेंट है जिसको डर रहता है कि अदर स्टेट से करवाएं, क्या मान्यता बिहार में रहेगा कि नहीं रहेगा। तो ऐसा कोई बात नहीं, घबराने की कोई बात नहीं है। ऐ-, ऐसे सारे कई स्टूडेंट हैं जो private colleges से अदर स्टेट से किए हुए हैं, जो अभी जॉब पे भी हैं। तो ऐसा कोई बात नहीं, घबराने की बात नहीं है। क्या ऐसा यदि आपको डर है तो आप बिहार में ही दीजिए, एक लाख बीस हज़ार रुपया और एडमिशन कराइए। उसके बाद जो है आपका शोषण होगा एक लाख बीस हज़ार से प्लस चार्ज लेगा, ठीक है। पचहत्तर हज़ार तो एडमिशन के वक्त, फिर पचहत्तर हज़ार लेंगे और उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन फ़ी है, फिर जो है फॉर्म फ़ी है, सब अलग-अलग चार्ज लेंगे आपसे। <clears throat> तो इस तरह से हो जाता है। उसके बाद देखिए यूपी मेरिट लिस्ट जो है आ चुका है, आप चाहे तो यूपी से भी अपना एडमिशन करवा सकते हैं। चलिए UP private college cut off, तो यूपी प्राइवेट कॉलेज का कट ऑफ जो है साठ से पैंसठ या पचपन वाले भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए slaidup का जो है, <clears throat> slaidup क्यों नहीं कर रहे हैं प्राइवेट कॉलेज, इसका कारण क्या है? बिहार में जो प्राइवेट कॉलेज है वो slaidup क्यों नहीं कर रही है, क्यों slaidup करिए? यदि slaidup कर देते हैं तो छात्र जो है, कोई भी जो छात्र हैं वो slaidup यदि कर देते हैं प्राइवेट कॉलेज, तो कोई भी जो छात्र हैं तीन हज़ार रुपया देकर या अदर अदर कॉलेज में जाके एडमिशन करवा सकते हैं, ठीक है। तो slaidup करने का यही है, slaidup करने से क्या फ़ायदा है? तो slaidup यदि कॉलेज प्राइवेट कॉलेज कर देती हैं तो दूसरे कॉलेज में जाके आपका एडमिशन हो भी सकता है। और यदि slaidup नहीं करता है तो कॉलेज वाले समझते हैं कि स्टूडेंट मजबूर हैं, जाएंगे कहाँ, पैसा तो देंगे ही, इसलिए slaidup नहीं करना चाहते हैं। तो ये क्या है, एक तरह से शोषण हो रहा है स्टूडेंट का। चलिए आगे समझते हैं। यदि हम अदर स्टेट से कर लेते हैं तो हमको कम फी में, कम फी में एडमिशन हो जाता है, बीस से पच्चीस हज़ार तक में। यदि हम डायरेक्ट करवाते हैं, ठीक है, यदि हम डायरेक्ट करवाते हैं अदर स्टेट से तो डायरेक्ट में आपका कितना फ़ी लग जाएगा, नब्बे से पंचानवे हज़ार रुपया तक जो है डायरेक्ट आपका हो जाएगा, ठीक है। अदर स्टेट से, या तो आप यूपी से कीजिए या एमपी से कीजिए या हरियाणा से कीजिए, कहीं से भी कीजिए, तो नब्बे से पंचानवे हज़ार तक में आपका हो जाता है क्लियर। तो अब देखिए अदर स्टेट से ही करने में फ़ायदा है। बिहार में क्यों स्टूडेंट इतना मर रहा है? बिहार में स्टूडेंट जो है एग्ज़ाम क्या कहते हैं, एग्ज़ाम दे कर के भी उसके बावजूद भी बिहार, बिहारी स्टूडेंट को जो है एडमिशन नहीं हो रही है। तो कारण क्या है इसका, समझ ही पा रहे हैं। और ऊपर से फ़ी कितना है, एक दशमलव बीस लाख, यानी एक लाख बीस हज़ार फ़ी है। तो ऐसे में स्टूडेंट क्या करें? तो आपका विचार है, आप अपनी अपनी राय दें और जैसा लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। क्या आप चाहते हैं अदर स्टेट से एडमिशन करवाना, हमें कांटेक्ट करें। किसी भी तरह का परेशानी होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद। पुनः हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।